दोस्तों, अगर आपके पास LCD LED TV है तो ये वीडियो देखना आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को बताऊंगा कि किसी भी LCD LED TV का हैंगिंग प्रॉब्लम किस तरीके से सॉल्व किया जाता है। चाहे आपके पास किसी भी टाइप का और किसी भी कंपनी का और किसी भी साइज का टीवी है, तो उस टीवी का हैंगिंग जो भी प्रॉब्लम होता है तो उस प्रॉब्लम को किस तरीके से ठीक किया जाता है। और तो और अगर आपका टीवी ऑन करने के बाद लोगो आके अटक जा रहा है तो उस प्रॉब्लम का भी सॉल्व करने का जो टेक्निक है आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूँ। इसके लिए आपको कोई भी टेक्निकल नॉलेज या टेक्निकल स्किल्स की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप अपने घर पे ही LCD LED TV का हैंगिंग प्रॉब्लम सॉल्व कर पाओगे, क्योंकि इस वीडियो के अंदर आपको स्टेप बाय स्टेप आपको बताऊंगा कि क्या क्या करना होगा हैंग प्रॉब्लम ठीक करने के लिए और कहाँ से कौन सा चीज मिलेगा ये भी मैं आपको बताऊंगा। तो अगर आप उस टेक्निक का जानकारी लेना चाहते हो तो इस वीडियो के नीचे जो रेड बटन दिख रहा है इसके ऊपर प्रेस कर दीजिए, उसके साथ ही साथ बगल में जो बेल आइकन दिख रहा है उसके ऊपर भी प्रेस कर दीजिए। और हाँ, आप लोगों के लिए एक मैसेज है, पहले ये देख लीजिए। सभी डीलर्स और retailers भाइयों के लिए एक एक्सक्लूसिव ऐप है जहां पे आपको सभी अपने दुकान का सामान मिल जाएंगे, जैसे कि inverters, batteries, automatic batteries, electrical appliances, सब कुछ मिल जाएंगे एक ही जगह पे। सीधे ऑर्डर कीजिए LockTheDeal App पर और आपके घर तक पहुंच जाएगा 48 आवर्स के अंदर।
यहाँ पर आपको मिलेगा एक्साइड, लुमिनस, Livguard, लिवफेस, अमेज और electrical के बड़े बड़े ब्रांड जैसे हैवेल्स, उषा, बजाज और भी बहुत सारे। डाउनलोड कीजिए LockTheDeal App क्योंकि यही है Energy और electrical product का AMAZON.
इस ऐप का फायदा सुनिए, अगर कोई भी प्रोडक्ट बल्क में ऑर्डर करोगे तो आपको वारंटी के साथ साथ डिस्काउंट भी मिल जाएंगे और आपके घर तक 48 आवर्स के अंदर सब कुछ मिल जाएंगे। किसी भी जानकारी जैसे deals, ऑफर, डिस्काउंट और products के बारे में जानकारी के लिए आप सीधे संपर्क कर सकते हो व्हाट्सएप के जरिए। नीचे डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप नंबर दिया हुआ है, उसके साथ ही साथ ऐप का लिंक भी दिया हुआ है। और एक राज की बात बताऊं, इस ऐप का हर Tuesday और Thursday आपको मिलती है पैसा वसूल डिस्काउंट और डील। तो जानिए पहचानिए इस ऐप को और खोलिए अपनी नई दुकान LockTheDeal App पे। तो चलिए दोस्तों, अब मैं आपको बताता हूँ कि हैंगिंग प्रॉब्लम और स्टक ऑन लोगो, ये जो दो प्रॉब्लम है, ये दो प्रॉब्लम बिल्कुल सेम ही है। तो सबसे पहले आपको ये एक्सप्लेन कर देता हूँ कि ये प्रॉब्लम आती कैसे है, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा इसका सॉल्व करने का प्रोसेस। देखिए दोस्तों, जब आप कोई भी LCD LED TV purchase करते हो और उस टीवी को बहुत दिन तक चलाते हो, मान लीजिए आपने एक साल तक चलाया, दो साल तक चलाया, उसके बाद क्या होता है कि हमारे जो टीवी के अंदर बहुत सारे प्रॉब्लम्स देखने को मिलता है। उसके अंदर जो हैंगिंग का प्रॉब्लम है ये एक प्रॉब्लम है, और ये हैंगिंग का प्रॉब्लम है ये सबसे ज़्यादा हमें देखने को मिलता है एंड्रॉयड और 4K TV में, जो कि स्मार्ट टीवी होता है। उसके अंदर ही ज़्यादा क्यों देखने को मिलता है ये भी मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि उसके अंदर एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम होता है और एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम किस तरीके से काम करता है आप लोगों को पता होगा, आप लोगों के मोबाइल इस्तेमाल करते होंगे, उसके अंदर भी एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम होता है। जैसे कि मान लीजिए आपने फ़ोन के अंदर कोई भी एप्लीकेशन इंस्टॉल किया, उसके बाद क्या होता है कि हमारा फ़ोन जो धीरे धीरे हैंग होने लगता है। ठीक उसी तरीके से जब हमारा टीवी नया अवस्था में रहता है उस समय तो हमारा टीवी ठीक चलती है, लेकिन जब भी उसके ऊपर ज़्यादा लोड पड़ जाता है, ज़्यादा एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लेते हो, तब हमारा ये प्रॉब्लम आने लगता है, हैंगिंग प्रॉब्लम। और बहुत बार ऐसा भी होता है कि आपने टीवी को ऑन किया, उसके बाद आपने लोगो आया, लोगो आने के बाद वो वैसे के वैसे ही रहेगा, आगे की जो अपना जो प्रोसेस है वो नहीं हो पाता है। ये भी हैंगिंग का प्रॉब्लम ही है, क्योंकि उसके अंदर जब ज़्यादा लोड हो जाता है उसका जो प्रोसेसिंग यूनिट है वो काम करना बंद कर देता है। क्यों बंद कर देता है? क्योंकि उसके अंदर जो मेमोरी लगा होता है वो मेमोरी फुल हो जाता है और वो काम करने लायक नहीं रहता है। अब बताता हूँ कि आपको उस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करना है। अगर आपके किसी भी टीवी के अंदर हैंगिंग का प्रॉब्लम आ रहा है तो आपको उस टीवी को रीसेट करना होगा और रीसेट करने का आपको दो तीन प्रोसेस है। पहला प्रोसेस है सॉफ्टवेयर इंस्टॉलेशन। जिस मॉडल का आपका टीवी है उस मॉडल का सॉफ्टवेयर डाउनलोड करने के बाद जब आप उस टीवी के अंदर सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर दोगे तो आपका जो टीवी है वो ठीक हो जाएंगे। और किस तरीके से टीवी के अंदर सॉफ्टवेयर इंस्टॉल किया जाता है मैंने पहले ही वीडियो बना के रखा हूं, आपने नहीं देखा है तो जाके देख लीजिए। मैं दो तीन अलग अलग तरीके के जरिए मैं आप लोगों को दिखाया और सिखाया प्रैक्टिकल वीडियो के साथ कि किस तरीके से एक टीवी के अंदर LCD LED TV के अंदर सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल किया जाता है। और उसके बाद अगर आपको अपने टीवी मॉडल का सॉफ्टवेयर नहीं मिल रहा है कहीं पे भी तो आप हमारे official website W W W dot Dip Electronics lab dot com के ऊपर जाके भी आप सॉफ्टवेयर को डाउनलोड कर सकते हो। अगर आपका टीवी का जो भी मॉडल है उस मॉडल का सॉफ्टवेयर हमारे वेबसाइट पर नहीं मिल रहा है तो आप एक कमेंट कर दीजिए, मैं उस टीवी का जो भी मॉडल नंबर है मैं उसका सॉफ्टवेयर वेबसाइट पे अपलोड कर दूंगा। और आपको कमेंट कहाँ पे करना है, हमारे जो वेबसाइट है उस वेबसाइट के अंदर जो पोस्ट लिखा हुआ है उस पोस्ट के नीचे आपको कमेंट करना होगा और इस मॉडल का हमें सॉफ्टवेयर चाहिए, हमें जल्दी दे दीजिए। तो मैं आपके कमेंट करने के बाद दो या तीन दिन के अंदर ही मैं उस, उस सॉफ्टवेयर को अपडेट कर दूंगा हमारे वेबसाइट के अंदर। और उसके बाद दूसरा जो हमारा हैंगिंग प्रॉब्लम सॉल्व करने का टेक्निक होता है वो टीवी को रिस्टार्ट करना। और ये कैसे होगा मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि जब आपका टीवी हैंग करने लगेगा तो वो ठीक से काम नहीं करेगा। तो इसके लिए आपको अगर अपने टीवी को रिस्टार्ट करना है, पहले जैसा करना है, तो आपको अपना जो टीवी का बूटिंग मेनू है, बूटिंग मेनू में जाके उसको फैक्ट्री रीसेट करना होगा, जिसके बाद आपका टीवी फिर से नया जैसा हो जाएंगे। और कैसे एक एंड्रॉइड टीवी को फैक्ट्री रीसेट किया जाता है बिना सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करने के, मैं इसके ऊपर बहुत ही जल्द वीडियो बनाऊंगा और इसी चैनल के ऊपर मैं पब्लिश करूंगा। तो अगर आप उस वीडियो को देखना चाहते हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को भी प्रेस करके रखिएगा और नीचे एक कमेंट बॉक्स में कमेंट भी कर दीजिएगा कि हमें इसके ऊपर जल्द से जल्द वीडियो चाहिए, तो मैं जितना जल्दी हो सके मैं उसके ऊपर वीडियो बना के इसी चैनल के ऊपर डाल दूंगा। तो दोस्तों आपको पता चल गया होगा कि किस तरीके से एक टीवी का हैंगिंग प्रॉब्लम को सॉल्व किया जाता है दो अलग अलग तरीके के जरिए। अगर आपको इस टॉपिक के ऊपर कोई भी सवाल या सुझाव है तो नीचे कमेंट करके हमें बता सकते हो। और ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए और अपने सारे टेक्नीशियन दोस्तों के साथ और अपने सारे रिश्तेदारों के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए, ताकि उन लोगों को भी पता चले कि अगर आपके टीवी के अंदर हैंगिंग का प्रॉब्लम हो रहा है तो उसको किस तरीके से घर पे ही ठीक किया जाता है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में बस इतना ही, हम फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए wish you all the best.